Assalamualaikum फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे chicken shami kabab रेशेदार, जो बहुत लजीज बनते हैं। और इसके साथ ही मैं आपसे रेसिपी के मुतालिक कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूंगी जिससे आप इनको वन मंथ के लिए स्टोर कर सकते हैं और इजीली यूज़ कर सकते हैं। चने की दाल ली है मैंने एक पाव और इसको कुक करने के लिए मैंने रख दिया है। इतना पानी डाला है जिसमें ये दाल गल जाए। ये हाफ डन हो चुकी है। आधा किलो मैंने चिकन लिया है बोनलेस, इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। वन टेबल स्पून मैंने सॉल्ट लिया है और one and half table spoon मैंने ग्रीन चिली ली है, जिसको मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है चॉपर में। हाफ़ टेबल स्पून मैंने Gram masalah लिया है, half table spoon Chinese salt है, दस से आठ दाने गोल मिर्चों के हैं, सुरख गोल मिर्चें। खुश्क धनिया लिया है मैंने मोटा कुटा हुआ हाफ़ टेबल स्पून, और हाफ़ टेबल स्पून ही मैंने ज़ीरा लिया है, ये भी मोटा कुटा हुआ है। दाल हमारी हाफ डन हो चुकी है। अब इसके अंदर चिकन ऐड कर देंगे। दाल के अंदर एक गिलास पानी मौजूद है जिसमें दाल और चिकन अच्छे से गल जाएंगे। मज़ीद पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जब ये अच्छे से गल जाएंगे बाकी पानी को हम इसके अंदर ही खुश्क कर देंगे। अब इसके अंदर हम कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। Half table spoon salt mix करेंगे। chinese salt ऐड करेंगे हाफ़ टेबल स्पून। sabot dhaniya ऐड कर देंगे। सुरख मिर्ची ऐड कर देंगे गोल वाली। Gram masalah ऐड करेंगे और ज़ीरा ऐड करेंगे। स्पाइसेस मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। अब इसमें चम्मच चलाएंगे और इसके बाद इसे कवर कर देंगे। ढक्कन मैंने हटा दिया है, आप देख सकते हैं दाल भी गल चुकी है और चिकन भी गल चुका है। अब इसका पानी हम खुश्क कर लेंगे इसके अंदर ही। फ्लेम हाई कर देंगे और इसका पानी खुश्क कर देंगे। पानी मैंने खुश्क कर दिया है इसके अंदर ही और चिकन को मैंने सेपरेट कर लिया है, प्लेट में निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। चिकन को हम प्लेट में निकाल के ठंडा कर लेंगे और दाल को भी मैंने एक प्लेट में निकाल दिया है ठंडा करने के लिए और चिकन को मैंने श्रेडेड कर दिया है। दाल हमारी ठंडी हो गई थी, इसको मैंने चॉपर में डाल के अच्छे से पीस लिया है। अब दाल के अंदर चिकन ऐड कर देंगे।
और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यकजान कर लेंगे। चिकन और दाल मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम ग्रीन चिलीज ऐड करेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो दाल चिकन जब हम मिक्स करते हैं उस स्टेज पे ऐड कर लें, लेकिन मैं भूल गई थी इसलिए मैं अब ऐड कर रही हूँ। अब हम इसके shami kabab बना लेंगे। अमेज़ा लेंगे, पहले गोल करेंगे, फिर थंब की मदद से इसे हम कॉर्नर से दबाएंगे, प्रेस करेंगे और ये shami kabab बन चुके हैं। अब हम इसको फ्राई करेंगे। एक सेपरेट बर्तन लेंगे, उसमें अंडा तोड़ेंगे और उसको अच्छे से फेंट लेंगे। इसमें कोई स्पाइसेस नहीं ऐड किए मैंने। अंडा अच्छे से फेंट चुका है। एक पैन में मैंने ऑयल डाल के गर्म होने के लिए रख दिया है, जिसमें हम kabab फ्राई करेंगे। एग में डिप करेंगे और पैन में डालते जाएंगे इस तरह से। यहाँ पे मैं आपके साथ एक ज़रूरी ट्रिक शेयर करना चाहूँगी जो मैं अपने घर में भी अक्सर करती हूँ। जब आप अमेज़े के kabab बना लें, उसके बाद आप इसे प्लेट में निकाल के फ्रीज़ कर दें। जब ये अच्छे से सेट हो जाएं फिर आप इसे ज़िप लॉक बैग में डालकर तो फ्रीज़र में रख दें। फिर ये kabab आपके वन मंथ चल सकते हैं और आप जब चाहें इसको अंडा लगाएं और फ्राई करें और इंजॉय करें। आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं। जब आपको लगे कि kabab हल्के सुनहरे हो चुके हैं एक साइड से, फिर इसकी साइड चेंज कर दें। एक साइड से हो गए थे, अब मैंने दूसरी साइड चेंज कर दी है। देखें कितना खूबसूरत सुनहरी कलर आया है इस पर। तो आप दोनों साइड से फ्राई हो चुके हैं। ये हमारे कबाबों की फाइनल लुक, कितने खूबसूरत लग रहे हैं। अगर मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, मेरी वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितने खूबसूरत रेशेदार बने हैं kabab.